बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel stitching studio. आज हम बनाएंगे टोट बैग, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। सिंपल और इजी मेथड से ये बनेगा और बहुत कम वक्त में तैयार हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। सो इस तरह से हमने एक प्रिंटेड फैब्रिक ले लिया है और एक लाइनिंग का, जिसकी डायमेंशंस हमारे पास हैं 19 इंचेस इसकी लेंथ है और 14 इंचेस इसकी विड्थ है। 14 इंटू नाइनटीन के आपने दो प्रिंटेड पीसेस ले लेने हैं और दो प्लेन पीसेस ले लेने हैं। मैंने 38 इंचेस इंटू 14 इंचेस का एक प्रिंटेड का पीस लिया है और इसकी इसी डायमेंशन का हमने एक प्लेन पीस ले लिया है। इस तरह से इन दोनों पीसेस को फोल्ड करेंगे और इन दोनों को नीचे लाइनिंग का पीस रखेंगे और ऊपर प्रिंटेड पीस रखकर कॉर्नर की साइड से 3.5 इंचेस इस तरह से 3.5 इंचेस मार्क करेंगे। और जिस तरह से बाजू के कंधे की कटिंग करते हैं इसी तरह से इस बैग की साइड से कटिंग कर देंगे। इसके कॉर्नर को प्रॉपर करने के बाद इसे खोलेंगे और हमारे पास इसकी ये शेप आ जाएगी। तो अब इसकी साइड से स्टिचिंग करेंगे। मेरे पास सिंगल पीस है तो मुझे तो दो साइड्स पे स्टिचिंग करनी पड़ेगी। अगर आपके पास दो प्रिंटेड पीसेस होंगे, अगर दो अलहदा पीस आप यूज़ करते हैं तो आपको तीन साइड पे स्टिच करना पड़ेगा, नीचे की साइड से भी। दोनों साइड्स पे स्टिच करने के बाद जो नीचे का कॉर्नर है उस साइड पे दो इंच नीचे की साइड से मार्क करेंगे और दो इंच स्टिचिंग की जगह से मार्क करके इस तरह से इन मार्क्स को मिलाएंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। अब इस बॉक्स के अंदर जितना भी फैब्रिक है इसकी कटिंग कर देंगे और दोनों कॉर्नर्स पे हम इसी तरह करेंगे। इस तरह से कटिंग करने के बाद इन दोनों कॉर्नर्स को सीधा करेंगे और यहाँ से स्टिचिंग कर देंगे। तो हमारे पास ये प्रिंटेड फैब्रिक का बैग रेडी है। इसके बाद जो हमारे पास प्लेन फैब्रिक था इस इसे भी इसी तरह से स्टिच कर लेंगे। इसकी स्टिचिंग के दौरान साइड की जब स्टिच करेंगे हमें हम एक होल छोड़ देंगे, नो स्टिचिंग एरिया, ताकि उस साइड से हम बैग को टर्न कर सकें। फिर से कॉर्नर्स की साइड से उतना ही दो दो इंचेस मार्क करेंगे। मार्किंग के बाद लाइंस लगाएंगे और कटिंग कर लेंगे।
सो, इन कॉर्नर्स की कटिंग करने के बाद इन्हें सीधा करके हमने इस तरह से स्टिच कर लिया। अब हमारे पास प्रिंटेड फैब्रिक का बैग भी रेडी है और प्लेन फैब्रिक का भी। इसके बाद हम ऐसे करेंगे कि जो प्लेन फैब्रिक का बैग है उसे सीधा करेंगे और प्रिंटेड फैब्रिक के बैग के अंदर इस तरह से डाल देंगे। इस तरह से ये उल्टा है बैग प्रिंटेड फैब्रिक का और प्लेन फैब्रिक का सीधा करके अंदर डाला है और यहाँ से कॉर्नर से पकड़ेंगे और ऊपर की साइड से स्टिचिंग कर देंगे। इसकी स्टिचिंग कंप्लीट करने के बाद जो लाइनिंग के पीस का बैग है इसे बाहर की तरफ निकालेंगे इस तरह से। और जैसा कि इसके अंदर पहले ही हमने एक होल छोड़ दिया था स्टिचिंग के दौरान, ये इस जगह से हम बैग को सीधा कर लेंगे। इस तरह से सीधा कर लेने के बाद जो हमारे पास होल है, सबसे पहले हम उस होल की स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पर इस तरह से होल की स्टिचिंग करने के बाद ऊपर की साइड से हम टॉप स्टिच करेंगे। प्रॉपरली नीट कर करके दोनों पीसेस के बिल्कुल कॉर्नर्स करके फिर टॉप स्टिच करना है ताकि नीटनेस आए ऊपर की साइड पे। इसके बाद दोनों साइड्स की स्टिचेस को मैच करके इन इस फैब्रिक का इस तरह से दोनों एंड से सेंटर मार्क करेंगे।
इस तरह से हमने इसे प्रेस करके इसका सेंटर मार्क कर लिया। दोनों साइड्स पे इस तरह से हमारा सेंटर मार्क्ड है। अब हमने एक फैब्रिक ले लिया है जिसे प्रेस करके फोर फोल्ड्स कर लिए हैं। इसकी डायमेंशंस है फाइव इंटू सिक्स इंचज़। सो इस तरह से ये इस फैब्रिक को हमने जो एक्स्ट्रा से फैब्रिक लिया है प्रिंटेड, इसे प्रेस करके फोर फोल्ड्स कर लिया है। जो हमारे पास ऊपर की साइड से सेंटर मार्क था इसे थ्री पॉइंट फाइव इंचज़ पे मार्क करेंगे और जो हमारे पास फैब्रिक है इस तरह से उसका कॉर्नर मैच करेंगे सेंटर वाला और इस फैब्रिक को खोल के सेंटर से पिन अप कर देंगे। जो फैब्रिक का कॉर्नर है इसे बिल्कुल प्रॉपरली सेंटर से मैच करना है और यहाँ पर हम इसे पिन अप कर लेंगे। अब जो साइड से सेंटर है इसे 1.75 पे मार्क 1.75 पे सेंटर रखेंगे और दोनों साइड से मार्क करेंगे। मींस कि इसकी टोटल लेंथ 3.5 इंचेस होगी। इस तरह से मार्किंग कर लेने के बाद अब इसकी स्टिचिंग करनी है। स्टिचिंग इस तरह से करनी है कि हमारे पास सेंटर की लाइंस तो चारों तरफ से मार्क है, तो हम 0.2 सेंटीमीटर्स के डिस्टेंस से सेंटर से मार्क करेंगे दोनों साइड्स पे। और लेंथ हम ऑलरेडी मेजर कर चुके हैं जो कि हमारे पास इस होल की लेंथ 3.5 इंचेस होगी। इस तरह से स्टिचिंग कर लेंगे और इसके बाद इसकी कटिंग करेंगे। इसे डबल करके इस तरह से कटिंग कर लेंगे और फिर इसे प्रॉपरली कट कर देंगे। कॉर्नर्स का बड़े ख्याल रखना है आपने ताकि ये जो कटिंग करते हुए बाहर की साइड पे, स्टिच के बाहर की साइड पे कट ना लग जाए, वरना ये ख़राब हो जाएगा। इसके बाद जो हमारे पास फैब्रिक है इसे बाहर की साइड पे टर्न करेंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे। दोनों साइड से हमने इस फैब्रिक को टर्न कर लिया और इसे अब फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके इसे अब स्टिच कर लेंगे। इस तरह से हमने फोल्ड करना है चारों तरफ से और इसी तरह इसे स्टिच करते जाएंगे।
स्टिचिंग करते वक्त आपने नीटनेस का बहुत ख्याल रखना है ताकि बैग अच्छा लगे और नीट भी लगे। सो, इस तरह से हमारी स्टिचिंग हो गई है कंप्लीट। दोनों साइड से स्टिच करने के बाद हमारा बैग हो गया रेडी। ये हमारे पास हैंडल की साइड बन गई है, हैंडल की स्पेस बन गई है। हमने एक्स्ट्रा से हैंडल नहीं अटैच किए बल्कि सेंटर ही से हैंडल बना लिया है। सो, इस तरह से ये हमारे बैग की शेप है जो कि बहुत सिंपली और इजीली बैग बन गया है और बहुत नीटली भी। अंदर की साइड से भी नीटनेस आई है क्योंकि हमने फोल्डिंग डबल पीस यूज़ करके फ़ोल्ड कर दिया था, अंदर की तरफ टर्न कर दिया था। तो इस तरह से हमारा ये बैग रेडी हो गया। सो इस तरह से हमारा बैग रेडी हो गया। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई वीडियो आने आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अल्लाह हाफिज़।